नमस्कार साथियों, मैं ABHISHEK TIWARI raksha academy की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं प्रश्न उत्तर में एक और उत्तर लेकर आपके सामने समक्ष हुआ हूं। ये एक मॉडल उत्तर होगा। इसमें आप को मैं प्रश्न पहले ही डाल देता हूं raksha academy के टेलीग्राम चैनल पर, तो आप उस पर आंसर लिखिए और अगर आप अपने आंसर्स को लिखते हैं तो आप मुझे सेंड कीजिए और मैं आपके सामने या हम आपके सामने एक मॉडल उत्तर की तरह इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जहां पर हम अपने पॉइंट ऑफ व्यू को समझा रहे हैं कि अगर ये प्रश्न मैं अगर एग्जाम में लिखने जाऊंगा तो मैं इस तरीके से इसे प्रेजेंट करूंगा और आपको आप अपने हिसाब से बताइए और उसका मिलान कीजिए। हम बात करते हैं तो यहाँ पे हम प्रश्नों को ये नहीं कह रहा कि जो मैं लिखकर आपको दे रहा हूँ या जो ये है यही आपके लिए एक सर्वोपरि और एक अच्छा उत्तर है। आप इस पर अगर अच्छा उत्तर लिख सकते हैं और लिखते हैं तो आप मुझे सेंड कीजिए टेलीग्राम चैनल पर, मैं उसको भी जरूर देखूंगा और अपने साथ शामिल करूंगा। तो चलते हैं अपने नए प्रश्न की तरफ। जो मैंने पिछली क्लास में आपको प्रश्न दिया था उसमें मैंने आपसे जो प्रश्न था वो कौन सा था? भोपाल रियासत, भोपाल रियासत में बेगमों के शासन व कार्यों का उल्लेख कीजिए, का उल्लेख कीजिए। और ये प्रश्न आपसे मैंने पूछा था 200 मार्क्स, 200 वर्ड्स में। किस पे पूछा था? 200 वर्ड्स में। और ये क्वेश्चन पिछली क्लास का था और आपको पता है कि मेरी जो ये प्रश्न की क्लास होती है अल्टरनेट होती है। इसके बाद अभी हमने किसकी बात की थी, हम बात किसकी किसकी कर रहे हैं? हम बात कर रहे थे एमपीपीएससी में जो एमपीपीएससी के जो मेंस है, इस मेंस में हम एमपी हिस्ट्री की बात कर रहे थे। इसके बाद के जो आपके दो या चार क्वेश्चंस होंगे, दो या तीन क्वेश्चंस होंगे, वो किससे रिलेटेड होंगे? इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड होंगे, वहां पर अपन बात करेंगे। उसके बाद फिर ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, इन सभी प्रश्नों पर हम बात करेंगे कि अगर इनसे जुड़े हुए प्रश्न आते हैं तो हमें किस प्रकार से उत्तर लिखना है और इस पर अपन डिस्कशन करेंगे। ये क्लास सिर्फ एक डिस्कशन क्लास है, ये आपको टीचिंग करने के लिए क्लास नहीं है कि मैं आपको ये सिखाऊं कि आपको इस तरीके से उत्तर लिखना है। यहाँ पे मैं अपने एक प्रश्न पर मैं अपने पॉइंट रखूंगा, आप अपने पॉइंट रखिए और उस पर अपन क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे कि इस उत्तर को इस तरीके से भी लिखा जा सकता है। तो जो प्रश्न था वो प्रश्न एमपी हिस्ट्री का ये था कि भोपाल रियासत में बेगमों के शासन व कार्यों का उल्लेख कीजिए या उनके बारे में बताइए। अब उल्लेख करना, सबसे पहले तो हम बात करते हैं इस पुछल्ले शब्द की। देखिए क्या आता है, समझाइए, प्रकाश डालिए, विवेचना कीजिए, आलोचना कीजिए, इस तरीके के समीक्षा कीजिए, इस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं। तो इसमें से उल्लेख कीजिए का मतलब ये है कि उन्होंने अपनी शासन व्यवस्था को बनाए रखने के लिए क्या-क्या काम किया, उन सभी कामों पर हमें क्या करना है, चर्चा करना। यदि उन्होंने कोई स्थापत्य से जुड़ा निर्माण कराया है महत्वपूर्ण, तो हमें उसका भी बताना है। यदि उन्होंने अपनी अपने शासन को चलाने के लिए या अपने प्रशासन को चलाने के लिए कोई महत्वपूर्ण काम किया है, जैसे कैसखुसरो जहां बेगम जो थी, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने सभी लोगों को शिक्षा देने के लिए विद्यालय और महाविद्यालय बनवाए थे। दूसरी बात, सिकंदर जहां बेगम थी, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने धार्मिक सहिष्णुता रखी थी सबके साथ। तो इस तरीके से उन्होंने, इस तरीके से अगर उनका कोई कार्य है तो शासन, अगर किसी बेगम ने अंग्रेज अपनी शासन व्यवस्था को बनाने के लिए किसी के साथ सहायक संधि की है या कुछ किया है तो उसे भी बताना। मतलब हमें उन्होंने अपने शासन में किस प्रकार का प्रशासन रखा और कैसे उन्होंने शासन का संचालन किया, उन्हीं सभी चीजों के महत्वपूर्ण बिंदुओं का हमें क्या करना है, इस प्रश्न में उल्लेख करना है। तो उल्लेख करने का मतलब हमें सिर्फ उसमें ये बताना है कि उन्होंने क्या-क्या काम किया था। अब अगर ये प्रश्न आपको समझ में आ गया कि भोपाल रियासत में बेगमों का, तो अब प्रश्न के बाद अब हम चलते हैं जो मैं आपके लिए एक मॉडल उत्तर लिखकर लाया हूं उस पर अपन डिस्कशन करते हैं और आप उस पर समझते हैं कि कैसे होता है। तो देखो प्रश्न आपका क्या था, भोपाल रियासत में बेगमों के शासन और कार्यों के बारे में उल्लेख कीजिए, यह प्रश्न था। अब सबसे पहले अगर हमसे पूछा जाएगा तो प्रश्न में उल्लेख करने से पहले हम थोड़ा सा परिचय देते हैं। जैसे मैंने आपको हमेशा बोला कि जब भी आप किसी भी प्रश्न को लिखते हैं तो उसमें आप सबसे पहले एक परिचय दीजिए, जो परिचय कितने का होना चाहिए, दो से तीन वर्ड का होना चाहिए, दो से तीन लाइन का होना चाहिए परिचय कि प्रश्न। उसके बाद फिर आपके प्रश्न की क्या जाती है, मुख्य बॉडी आती है, जहां पर आप अपने जो प्रश्न आपसे पूछ रहा है उसके बारे में आप उसको क्या देते हो, जानकारी देते हो, और बाद में आप प्रश्न का क्या देते हो, निष्कर्ष देते हो। एक इलेवन मार्कर का जो स्टैंडर्ड मॉडल होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए। तो इसी तरीके से मैंने क्या किया है, या हम आ, हमने जो अपने, मैंने जो अपने उत्तर में रखा है आपके लिए जो बात समझाना चाहता हूं वो क्या है कि भोपाल रियासत की स्थापना 1722-24 के समय दोस्त मोहम्मद खान ने की।
पहली लाइन क्या है? भोपाल रियासत। सबसे पहले तो आपको यह बताना पड़ेगा कि भोपाल रियासत क्या है। तो भोपाल रियासत क्या था? भोपाल क्षेत्र में जिसकी स्थापना 1722-24 में हुई, उसको किसने की? दोस्त मोहम्मद खान ने की थी। लेकिन भोपाल रियासत की प्रसिद्धि का कारण या भोपाल रियासत इतना महत्वपूर्ण होने का जो कारण था वो क्या था? यहाँ पर 107 वर्षों तक किसका? बेगमों का शासन। मतलब अगर अब आपसे अगला पॉइंट महत्वपूर्ण है कि बेगमों का शासन कितने समय तक रहा भोपाल रियासत में, तो भोपाल रियासत में बेगमों का शासन कब तक रहा था? 107 वर्षों तक रहा था, 1819 से लेकर 1926 तक। और इस 107 वर्षों में चार बेगमों ने शासन किया था। किसने किया था? चार बेगमों ने शासन किया था। इसे हम भोपाल रियासत का स्वर्णिम युग भी कहते हैं। मतलब ये जो बेगमों ने 107 वर्षों तक कार्य किया था, वो सात वर्ष, 107 वर्ष भोपाल रियासत के क्या कहलाते हैं? स्वर्णिम युग कहलाते हैं। उसके बाद मुख्यतः चार बेगमों ने शासन किया था, मतलब कि 107 वर्षों तक चार बेगमों ने यहाँ पर क्या किया? शासन किया। अब कौन कौन सी चार बेगम थी? तो अब हमने अपने इंट्रो में बता दिया, और इंट्रो में मैंने ये भी आ, हमने ये भी बता दिया कि चार बेगम थी। क्लियर हो गया। इसके बाद अब हमें बताना पड़ेगा कि कौन कौन सी चार बेगम थी। तो अब हम इस पर यह बताएंगे कि चार बेगम कौन कौन सी थी। तो चलते हैं, चार बेगमों की बात करते हैं। अब परिचय में हमने क्या दे दिया? 107 वर्षों तक शासन के बारे में बता दिया। दूसरा हमने बता दिया कि भोपाल रियासत की स्थापना 1722-24 में किसने की थी? दोस्त मोहम्मद खान ने की थी, ये भी बता दिया। 107 वर्ष को हम ये मानते हैं कि ये भोपाल रियासत का क्या था? स्वर्णिम युग था। तो बेगमों के बारे में हमने तीन बेगमों के बारे में अगर हम इस लाइन को छोड़ दें तो हमने दो महत्वपूर्ण बिंदु बता दिए कि बेगमों के शासन का उल्लेख कि 107 वर्षों तक शासन था और ये जो 107 वर्षों का शासन था ये स्वर्णिम युग था। ये क्लियर हो गया। अब चार बेगमों ने शासन किया तो आगे हमने चार बेगमों के नाम टेबल में या पॉइंट तरीके इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया कि पहली बेगम कौन सी थी? कुदसिया बेगम। दूसरी कौन सी थी? सिकंदर जहां बेगम। तीसरी कौन सी थी? शाहजहां बेगम। और शाहजहां के बाद कौन सी थी? कैस खुरू जहां बेगम, ये थी। फिर इनके पुत्र बन जाते हैं, तो चार बेगम थी महत्वपूर्ण। अब ये चार बेगमों को हमने एक क्रम में रखा है, कि सबसे पहले कुदसिया बेगम बनी, उसके बाद सिकंदर जहां बेगम बनी, उसके बाद शाहजहां बेगम बनी, उसके बाद कैसखुरू जहां बेगम बनी। कभी भी उत्तर लिखते समय अपने क्रम में डिस्टरबेंस नहीं करना चाहिए, जिससे प्रॉपर तरीके से एक क्रम बनकर निकले। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैंने पहले कैसखुरू जहां बेगम को समझा दिया, बाद में मैं सिकंदर जहां बेगम को समझा रहा हूं, बाद में शाहजहां बेगम को समझा रहा हूं, और जिसको पहले बताना चाहिए था उसको क्या किया हमने लास्ट में बता दिया। तो हम कभी भी किसी भी चीज के क्रम को नहीं बिगाड़ते। जैसे जब मैंने बताया था कि मध्य प्रदेश में राष्ट्रवाद के विकास एवं उसके उल्लेख को समझाइए, उद्भव और विकास को समझाइए, तो उसमें मैंने ये कहा था कि मध्य प्रदेश में जो राष्ट्रवाद का उद्भव होता है 1818 से होता है और कब तक चलता है, 1947 तक चलता है, जब तक भारत आजाद नहीं हो जाता है। तो आप, मैंने जब उसमें, जब हमने उसमें पॉइंट्स पढ़े थे तो हमने कौन-कौन से पॉइंट पढ़े थे, 1818 से एक क्रम से चले थे। वही चीज यहाँ पर भी है कि हम जब भी कोई उत्तर लिखें या हम जब भी प्रश्न को लिखें तो हम अगर हिस्ट्री की बात कर रहे हैं तो एक क्रम से चलना चाहिए, कभी भी क्रम ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, अब पहले हमने आ, हमने क्या किया, पॉइंट्स को बता दिया। अब पॉइंट्स को बताने के बाद हम क्या करेंगे, पहली बेगम कौन सी आई थी, कुदसिया बेगम। कुदसिया बेगम जो थी तो इनके में क्या हुआ, इनका जो शासनकाल था वो कब से कब तक था, 1819 से 1837 तक था। ये मध्य प्रदेश की पहली महिला शासक थी। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है कि पहली महिला शासक अगर मध्य प्रदेश में बनी तो वो कौन थी, कुदसिया बेगम थी। उसके अलावा मध्य प्रदेश में कई सारी शासिका हुई हैं बेगम, कौन कौन सी, जैसे रानी दुर्गावती हुई हैं। रानी दुर्गावती के अलावा अवंती बाई हुई हैं। अवंती बाई के अलावा और कौन कौन हुआ है, कुछ समय के लिए जब रानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय रहती हैं तो वो कुछ समय तक ग्वालियर में भी रहती है। हालांकि वो ग्वालियर में शासन नहीं करती हैं, सिर्फ ग्वालियर में रहती थी, पर मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो अवंतीबाई, अवंतीबाई जो होलकर रियासत में थी, है ना, उसके बाद रानी दुर्गावती जो गोंडवाना रियासत में थी, और कुदसिया बेगम जो स्टार्टिंग की उन्होंने ये, तो पर अवंतीबाई जो थी वो शासिका थी, रानी दुर्गावती शासिका नहीं थी, रानी दुर्गावती संरक्षिका थी। उन्होंने अपने पुत्र को गद्दी पर बैठाकर, पांच वर्ष के पुत्र को गद्दी पर बैठाकर उनके उसमें क्या किया था? शासन किया था। मतलब वो संरक्षिका के रूप में शासन कर रही थी। शासन की गद्दी पर काम का नाम किसका चलता था? उनके पुत्र का चलता था। लेकिन ये गद्दी पर बैठकर शासन करने वाली पहली महिला थी, इसीलिए इन्हें मध्य प्रदेश की पहली शासिका कहा गया। उसके बाद ये कौन थी? नजर मोहम्मद की पत्नी थी और गौहर बेगम के नाम से भी प्रसिद्धि प्राप्त थी। इन्होंने जब शासिका बनी थी तो ये किस नाम से बनी थी शासिका? गौहर बेगम के नाम से शासिका बनी थी, इसीलिए इन्होंने गौहर महल और वो सारी चीजें थी। दूसरी बात, रियासत को सुरक्षा व मजबूती प्रदान करने के लिए 1818 में आंग्ल भोपाल संधि की थी। मतलब कि इन्होंने सबसे पहले पहला कार्य इन्होंने शासन के लिए क्या किया? सहायक संधि की। किससे सहायक संधि की? अंग्रेजों से। अंग्रेजों से सहायक संधि की। क्यों? क्योंकि भोपाल रियासत अगर आप मध्य प्रदेश में देखो तो बीच में था, इधर से भी आक्रमण, इधर से भी आक्रमण, है ना, इधर से भी आक्रमण, इधर से भी आक्रमण। तो उन सभी आक्रमणों से बचे रहने के लिए और सुरक्षित होने के लिए इन्होंने किससे संधि कर ली? आंग्ल भोपाल संधि, अंग्रेजों से संधि कर ली। तो पहला उल्लेख हमने यहाँ पर दे दिया। शुरुआत में दो लाइन, दो लाइन हमने क्या किया? परिचय दिया। उसके बाद अब उनका उल्लेख किए दे रहा है कि शासन क्या किया। दूसरी बात, पुरदाह पर्दा का विरोध किया, प्रथा का विरोध किया। पुरदाह मतलब क्या होता है? पर्दा प्रथा। मुस्लिम में पर्दा, पर्दा प्रथा बहुत ज्यादा चलती है, बुर्का और ये सब। तो इनको इन्होंने क्या किया था? विरोध किया था और ये बिना पर्दा किए डायरेक्टली गद्दी पर बैठती थी और अपने कर्मचारियों अधिकारियों से मिलती थी। और जब एक शासिका पुरदा प्रथा का विरोध करती है तो उसका विरोध वहां की जनता की महिलाओं ने भी किया और इससे क्या हुआ? महिलाओं के लिए सशक्तिकरण में अब वो हुआ, उद्भव हुआ कि महिलाओं के सशक्तिकरण बढ़ावा मिला महिलाओं में। दूसरी बात, इसके अलावा इन्होंने गौहर महल, जामा मस्जिद भोपाल की का निर्माण कराया। तो ये इनका स्थापत्य हो गया, ये इनका महिला सशक्तिकरण हो गया और ये इनकी शासन की व्यवस्था हो गई, राजनैतिक पक्ष हो गया। तो हमने उनके तीनों पक्षों को उल्लेख कर दिया कि इन्होंने अपने शासन में क्या-क्या किया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। दूसरी बेगम जो आई इनके बाद बनी, वो कौन बनी? सिकंदर जहां बेगम बनी। सिकंदर जहां बेगम बनी। और सिकंदर जहां बेगम को जो 1860 से 1868 बनी है, वो क्या थी, क्या कही जाती हैं?
भोपाल रियासत की स्वर्ण युग कहा जाता है। इनके समय क्या कहा गया? भोपाल रियासत, आधुनिक भोपाल की थोड़ी सी जो शुरुआत हुई वो यहाँ से होना शुरू हुई। दूसरी बात, इनका जो शासनकाल था 1860 से अठारह सौ अड़सठ था। अब आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, कंफ्यूजन इस तरीके का होगा कि शाहजहां बेगम दो बार शासिका बनती हैं। एक बार कब बनती हैं? शुरुआत में, एक बार बनती हैं यहाँ। हुआ क्या था कि सिकंदर जहां बेगम के पहले, उसके बाद तुरंत बाद कौन शासिका बन जाती हैं? शाहजहां बेगम बनती हैं। लेकिन अपनी माता के कहने पर, अपनी माता के सम्मान में वो कुछ समय के लिए गद्दी को किसको सौंप देती हैं? माता को सौंप देती हैं। जब फिर माता की मृत्यु होती है तो फिर वो दोबारा क्या बन जाती हैं? शासिका बनती है। तो स्वर्ण युग, इन्होंने क्या किया? इन्होंने शिक्षा और स्वास्थ्य पर जोर दिया। कम से कम एक हिंदी व उर्दू स्कूल की स्थापना की अपने राज्य के प्रत्येक जिले में। अपने राज्य के प्रत्येक जिले में एक हिंदी और एक उर्दू स्कूल की स्थापना की। मतलब वहां पे क्या हुआ था? राजनीति हुई, महिला सशक्तिकरण हुआ। महिला सशक्तिकरण के अलावा वहां पे दूसरा क्या हुआ? स्थापत्य हुआ। यहाँ पर इन्होंने किस पर ध्यान दिया? शिक्षा पर। इन्होंने मुख्य ध्यान किस पर दिया? शिक्षा पर। उसके बाद स्थापत्य में इन्होंने क्या करवाया? मोती मस्जिद का निर्माण करवाया। मजलिस ए सोर, संसद जिसे कहते हैं, मजलिस, मजलिस उर्दू शब्द है जिसका मतलब होता है संसद। तो इन्होंने क्या किया? संसद का निर्माण करवाया। टकसाल बनवाए सिक्के खुदवाने, सिक्के बनवाने के लिए। खुफिया विभाग बनवाया जैसे गुप्तचर का शासन की व्यवस्था जानने के लिए। सचिवालय की स्थापना कराई जहां पर विभिन्न अधिकारियों को उन्होंने नियुक्त किया जिससे क्या हो सके, शासन व्यवस्था सुचारू रूप से चल सके। इन्होंने ये काम किया। उसके बाद अठारह की क्रांति सबसे महत्वपूर्ण भाग। अठारह की क्रांति में अंग्रेजों का इन्होंने क्या किया, सहयोग किया। इसीलिए अंग्रेजों ने इन्हें स्टार ऑफ इंडिया का सर्वोच्च सम्मान भी दिया था। दूसरी बात, विक्टोरिया स्कूल का इन्होंने क्या करवाया था, निर्माण कराया था, जो आज भी वर्तमान में है। आज भी वर्तमान में विक्टोरिया स्कूल है, अब नाम बदल सकते हैं इसका। उसके बाद देखो, मैंने आपको क्या बोला कि जो शाहजहां बेगम थी वो दो बार शासिका बनी थी, और ये पुत्री किसकी थी, सिकंदर जहां बेगम की थी। तो ये क्या हुआ, पहली शासिका ये 1844 से 1860 के समय बनी, और उसके बाद ये बनी अठारह सौ अड़सठ से 1901 के साथ। तो जब ये पहली बार शासिका बनी थी, ये क्या थी, इनकी माता जी थी, तो पहली बार शासिका बनी।
ठीक है, दोबारा जब इन्होंने इन्होंने क्या किया, अपनी माँ को पूरा शासन सौंप दिया था। उसके बाद तो फिर ये कब बनी, अठारह सौ अड़सठ से 1901 के बीच में, और पूरी शक्ति के साथ भोपाल की शासिका बनी थी। इसके पहले क्या था, आपने देखा कि जो आपकी बेगम थी, पहली बेगम थी कुदसिया बेगम, उन्होंने अंग्रेजों के साथ सहायक संधि कर ली थी, तो वो शासिका होते हुए भी पूर्ण रूप से शासिका नहीं थी। लेकिन ये जो बनी ये पूर्ण रूप से शासिका के रूप में उभरी, और इसीलिए ये जब दोबारा जब ये शासिका बनी और पूर्ण रूप से शासिका बनी, तो उसका उसकी वजह से क्या हुआ, उसकी वजह से जब सिकंदर जहां बेगम आई तो उन्हें ये सब करने का मौका मिला। उन्हें क्या करने को मौका मिला, ये सब करने का मौका मिला। और यही मौका उनके लिए क्या हुआ, भोपाल के आधुनिक युग की शुरुआत हुई, मतलब आधुनिक भोपाल की शुरुआत हुई। उसके बाद इन्होंने शाहजहानाबाद नगर बसाया। दूसरी बात, गौहर ए इकबाल उर्दू में एक अपनी आत्मकथा लिखी, जहां पे उन्होंने अपने द्वारा किए गए सारे कामों को लिखा। तो कभी-कभी पेपर में आ जाता है गौहर ए इकबाल किसकी वो थी, रचना थी, तो किसकी थी, आपकी शाहजहां बेगम की थी। इसके बाद कौन बनी, कैस खुरू जहां बेगम बनी, जो 1901 से 1926 के समय रही। और इसी समय भारत का क्या चल रहा था, आधुनिक काल चल रहा था। और भारत का आधुनिक काल चल रहा था तो मध्य प्रदेश में आधुनिक भोपाल की भी शुरुआत हो चुकी थी। तो इन्होंने क्या रखा, भोपाल की आधुनिक युग को शुरुआत दी। मतलब आज जो भोपाल देखते हैं उस भोपाल की शुरुआत इन्होंने कब की थी, कैसखुरू जहां बेगम ने की थी। उसके लिए दूसरी बात, ये अपनी जनता में सरकार अम्मा के नाम से फेमस थी। अम्मा का मतलब क्या होता है, माता। मतलब इसका अर्थ क्या निकला कि उन्होंने अपने रियासत को या अपनी रियासत की जनता को एक माता की तरह रखा, पाला, और इसीलिए वहां की जनता इनसे खुश होकर इन्हें सरकार अम्मा की उपाधि से बुलाती थी कि ये हमारी सरकार अम्मा है। उसके बाद आधुनिक नगर पालिका की इन्होंने क्या की, स्थापना की। आधुनिक नगर पालिका की इन्होंने स्थापना की। धार्मिक सहिष्णुता का उदाहरण पेश किया। कैसे पेश किया, इन्होंने भारतीय हिंदुओं को उच्च पद पर नियुक्त किया। इनके पहले जो थे वो क्या करते थे, भारतीय हिंदुओं को उच्च पद पर नियुक्त नहीं करते थे, लेकिन इन्होंने क्या किया, भारतीय हिंदुओं को उच्च पद पर नियुक्त किया। दूसरी बात, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की पहली चांसलर बनी।
कई विद्यालय व कॉलेज का निर्माण करवाया, मतलब शिक्षा पर इन्होंने भी बहुत ज्यादा ध्यान दिया था। इन्होंने शिक्षा पे भी ध्यान दिया, धर्म पे भी ध्यान दिया और प्रशासन पे भी ध्यान दिया। इन्होंने धार्मिक सहिष्णुता दिखाने का मुख्य उद्देश्य इनका क्या था? इनका मुख्य उद्देश्य था कि जो हमारी जनता है वो खुश रहे, और जब दो जनता लोगों के बीच में आपसी सद्भाव बना रहेगा तो हमारा शासन क्या रहेगा? मजबूत रहेगा, लोगों पर हमारी पकड़ बनी रहेगी। वही चीज यहाँ पर अपनाई गई थी। उसके बाद इन्होंने क्या किया, अब आगे हमारे सारे बेगमों के कार्य और उल्लेख हो गए, तो फिर एक छोटा सा हम क्या देते हैं, निष्कर्ष लिखते हैं कि उपरोक्त बेगमों के कार्यों व शासन क्षमता को देखते हुए यह कहना गलत नहीं होगा कि आधुनिक भोपाल की नींव बेगमों ने रखी थी। दूसरी बात, इनके शासन काल में वास्तव में भोपाल रियासत का स्वर्णिम युग था, ये हमें इनके शासन के उल्लेख और कार्यों से पता चलता है। और ये आपके उत्तर की एक बॉडी होगी जो कि मैंने आपके सामने एक हमने आपके सामने रिप्रेजेंट की है। बाकी इस उत्तर पे आप इन तीन पॉइंट्स को ध्यान पे रख के आप एक उत्तर को फ्रेम कर सकते हो और करने के बाद आप raksha academy के टेलीग्राम चैनल पर या भेज सकते हो। और इसका जो मॉडल उत्तर है वो आपको raksha academy के टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध होगा। दूसरी बात, उत्तर की क्लास लेकर मैं आ रहा हूं, उसके अलावा बाकी सारी क्लासेस भी आपकी मेंस की कंटिन्यूटी में चल रही हैं, जिसपे हम महत्वपूर्ण 920 नंबर पर ध्यान दे रहे हैं और ये आपकी लाइव क्लास चलती है पेड कोर्सेज वालों के लिए। तो यदि आपने कोर्स नहीं लिया है तो आप raksha academy का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और वहां से आप कोर्स ले सकते हैं। इसी के साथ आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है। धन्यवाद।